दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी लोग जानने वाले हैं कि बिना एटीएम कार्ड का यूपीआई पिन कैसे चेंज कर सकते हैं और रिसेट कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आप सभी लोग को बताने वाला हूं। तो जब भी आप गाइज रिसेट करने के लिए जाएंगे तो आपको है जो कि एटीएम कार्ड डिटेल्स इसमें खोजेगी।
एटीएम कार्ड डिटेल्स आप जब भी एटीएम कार्ड डिटेल्स इसमें डालेंगे तभी आपकी है जो कि यूपीआई पिन चेंज होगी, ऐसे नहीं होगी। तो आज की इस वीडियो में आप सभी लोग के बताने वाला हूं कि बिना एटीएम कार्ड का डिटेल्स डाले हुए यूपीआई पिन है जो कि आप चेंज
या रिसेट कर सकते हैं। तो चलिए गाइज आगे मैं आप सभी लोग को बताने वाला हूं। इसके लिए गाइज जो भी आप यूपीआई यूज करते हैं उसको आपको ओपन कर लेना है। जैसे मैं फ़ोन पे यूज करता हूं तो इसको मैं ओपन करता हूं। जैसे ओपन करता हूं तो इस तरीके से इंटरफेस ओपन होके आती है। आपको क्या करना है, प्रोफाइल आपको नज़र आएगी, आपको प्रोफाइल पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करते हैं जैसे इस तरीके से इंटरफेस ओपन होके आएगी। आपको क्या करना है, यूपीआई जो आपकी Bank Account रहेगी उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करते हैं तो इस तरीके से इंटरफेस ओपन होके आती है। तो फर्स्ट में आपको यहाँ पे ऑप्शन रिसेट का और दूसरी है जो कि चेंज का। अगर चेंज आप करना चाहते हैं तो चेंज में क्लिक करना। जैसे आपकी चेंज में क्लिक करते हैं तो जो भी आपकी यूपीआई नंबर पहले से बनी हुई है वो आपको इसमें इंटर करना है। उसके बाद दोबारा के लिए है जो कि कंफर्म करने के लिए बोलेगा तो जो न्यू आप यूपीआई नंबर रखना चाहते हैं वो डालना है और उसके बाद कंफर्म पे क्लिक करना है तो आपकी है जो कि यूपीआई नंबर चेंज हो जाएगी। तो गाइज आप सभी लोग को बताने वाला हूं कि आप रिसेट कैसे कर सकते हैं। तो, तो गाइज आपको करना क्या है, रिसेट पर क्लिक करना है। जैसे आप रिसेट पर क्लिक करते हैं तो फर्स्ट में आपको आधार से है जो कि रिसेट कर सकते हैं और दूसरी है जो कि एटीएम कार्ड से। तो मुझे तो करना है आधार कार्ड से, इसलिए कि मेरे पास तो गाइज एटीएम कार्ड नहीं है, तो जब भी मुझे करना है आधार से। उसके बाद आपको करना क्या, आधार में ट्रिक करना है और प्रोसीड पर क्लिक करना है। जैसे आप प्रोसीड पे क्लिक करते हैं तो आपको फर्स्ट में फ़ोन पे की लोगो नजर आएगी और दूसरी है जो कि आधार कार्ड।
उसके बाद रिसेट की आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसे आप रिसेट पे क्लिक करते हैं तो आपको जो आधार नंबर होती है वो आधार नंबर इंटर करना है। उसके बाद यूपीआई नंबर चेंज करने के लिए बोलेगी, आप जो भी नंबर रखना चाहते हो वो नंबर रख सकते हैं। उसके बाद कन्फर्म पे क्लिक करना है। जैसे आप करते हैं तो आपकी यूपीआई नंबर है जो कि चेंज हो जाएगी। ताकि गाइज मुझे है जो कि चेंज नहीं करना, इसलिए मैं रिसेट पे क्लिक नहीं किया हूँ। तो बस
अगर गाइज आप फ़ोन पे अकाउंट बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, आप वहां से डायरेक्टली जाके है फ़ोन पे में अकाउंट बना सकते हैं। तो बस आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय।